Engin Altan की अपकमिंग सीरीजेस की बहुत ही लंबी लिस्ट है और लोग समझ नहीं पा रहे हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि एक आदमी है और चार पांच सीरीज पहले से ही announced हैं। एंड मैं आपको नाम बता दूं, the code, the guide, Fatih Andalus season two, Ateş Kuşları और Mehmet Bozdag की जो नई सीरीज़ Prophet Muhammad पर बनाई जा रही है उसमें भी काफ़ी खबरें हैं कि एंगिन रहेंगे। और यही नहीं, Engin Altan एक मीटिंग में थे, जब बाहर रिपोर्टर्स ने उनसे पूछा तब उन्होंने जवाब दिया कि नेक्स्ट सीरीज़ मेरी कुछ दिनों में अनाउंस हो जाएगी। तो क्या एंगिन इन्हीं सारी सीरीज़ में से किसी सीरीज़ की बात कर रहे थे या फिर कुछ और नया आ रहा है? तो अगर कुछ नया आ रहा है तो बाकी सीरीज़ का क्या होगा? तो इस वीडियो में मैं इसी चीज़ को एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा, वीडियो एंड तक ज़रूर देखना, बहुत मज़ा आएगा। वैसे अगर आप चैनल पर नए हैं तो Atmic Studios को ज़रूर Subscribe कर लीजिए और ऐसे वीडियोस के लिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एक चीज़ आपने ज़रूर नोटिस की होगी कि majority of the series Mehmet Bozdag की है। ऐसा क्यों हो रहा है कि Mehmet Bozdag की सारी सीरीजेस में एंगिन को कास्ट किया जा रहा है? और सुनने में ये भी आया था कि दास्तान सीज़न टू में भी एंगिन रहेंगे, भले सीरीज़ का सेकंड सीज़न कैंसिल कर दिया गया है, लेकिन अब भी दो से तीन सीरीजेस मेहमद की हैं। तो सिंपल सी चीज़ है, Ertugrul का जो फ़ैन बेस है वो चाहता है कि ये दोनों लेजेंड्स एक साथ हो जाएं। तो ऐसे बहुत सारे रूमर्स फैल रहे हैं एंड आतिश कुशलरी में भी एंगिन नहीं रहेंगे और 90% चांस है कि और मास्टर सीरीज जिसमें प्रॉफिट की लाइफ दिखाई जाएगी उसमें भी एंगिन नहीं रहने वाले। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि दोनों सीरीज रिलीज़ नहीं होंगी, मेहमद बनाएंगे किसी और के साथ, लेकिन एंगिन नहीं रहने वाले। जहाँ तक बात रसूलुल्लाह के लाइफ पर बनने वाली सीरीज़ की है तो ये बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्शियल सीरीज़ बन सकती है एंड मैं नहीं चाहता कि इसमें Mehmet Bozdag अपना नाम ख़राब करें, क्योंकि आपको पता है आदत बन चुकी है Mehmet Bozdag की हिस्ट्री बदल के अपने अंदाज में पेश करना। लेकिन अगर मेहमद कोई भी चेंज नहीं करते तब भी बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, क्योंकि बहुत सारी हिस्ट्री है एंड बहुत सारे लोग हैं जो अलग अलग व्यूज़ रखते हैं। कुछ लोग नहीं चाहते डिपिक्शन किसी भी तरह का, ना ही कंपेनियंस का ना ही प्रॉफिट का, एंड कुछ लोग एक्सेप्ट कर लेंगे लेकिन उसके बाद हिस्ट्री आप किसके परस्पेक्टिव से दिखा दें, और सिर्फ एक दो गलतियाँ काफ़ी रहेंगी बहुत ही बड़ी ऑडियंस को ट्रिगर करने के लिए एंड उसके बाद बवाल आप सब जानते हैं। तो मैं चाहता हूँ ये सीरीज़ कैंसिल हो जाए, क्योंकि एक सीरीज़ के लिए दो बिलियन से ज़्यादा लोगों को सेटिस्फाई करना इम्पॉसिबल है मेरे हिसाब से। एंड मेहमद को इस चक्करों में नहीं पड़ना चाहिए, बहुत बड़ी इस्लामिक हिस्ट्री पड़ी है उस पर आप बनाएं, लेकिन ये टॉपिक थोड़ा ज़्यादा ही सेंसिटिव है तो इसको छोड़ देना चाहिए। लेकिन अगर मेहमद गारंटी लेते हैं कि इस सीरीज़ से सब लोग सेटिस्फाइड फील करेंगे तो मेरे हिसाब से मेहमद को बनाना चाहिए अगर इतनी गारंटी दे सकते हैं। लेकिन तब भी बहुत ही मुश्किल है मेरे हिसाब से सबको सेटिस्फाई करना। और मैं चाहूँगा कि आप लोग अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं इस सीरीज़ के रिलेटेड। बात करते हैं Engin Altan की सीरीज़ की, तो अगर एंगिन किसी नई सीरीज़ के बारे में बात कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से द गाइड कैंसिल हो जाएगी एंड the code suspend हो सकती है कुछ दिनों के लिए। जहाँ तक बात फतेह अंदलुस सीज़न टू में एंगिन के काम करने की है तो वो तो कंफर्म्ड है क्योंकि अभी एक साल है उस सीरीज़ के सेकंड सीज़न के लिए एंड एंगिन उसमें आराम से काम कर सकते हैं। और अगर इसका उल्टा हुआ, एंगिन इन्हीं दोनों सीरीज़ में किसी की बात कर रहे हैं, तो ज़्यादा चांस है कि the code की बात यहाँ पर हो रही है एंड कुछ दिनों में अनाउंस हो जाएगा तो हमें पता चल जाएगा। लेकिन मेरे हिसाब से अगर इन दोनों सीरीज़ में कोई है तो वो the code है एंड द गाइड या तो कैंसिल हो जाएगी या फिर बाद में बनाई जाएगी अगर प्रोड्यूसर तैयार होते हैं। और अगर इन दोनों सीरीज़ को छोड़ दें तो पता नहीं कौन सी सीरीज़ एंगिन बना सकते हैं, या तो हिस्टोरिकल होगा या फिर मॉडर्न सीरीज़ भी हो सकती है। लेकिन हिस्टोरिकल के होने के काफ़ी कम चांस है क्योंकि पिछले सात सालों से एंगिन हिस्टोरिकल में ही काम कर रहे हैं, तो मेरे हिसाब से मॉडर्न सीरीज़ होने वाली है। एंड इनकी मूवी माई फादर्स वायलिन भी काफ़ी अच्छी चली थी नेटफ्लिक्स पे, तो चांसेस है कोई मूवी रिलीज़ हो। एंड इस वीडियो में मैंने दो सीरीज़ के बारे में बात की है, the code और द गाइड. इन दोनों सीरीज़ के बारे में मैंने पहले से ही बहुत सारे वीडियोस बना के रखे हैं एंड मैं रिकमेंड करूंगा आप उन दोनों वीडियोस को ज़रूर देख लें ताकि आपको समझ में आ जाए सब कुछ। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वीडियो ज़रूर देख लेना। जहाँ तक बात मेरी है, मैं चाहता हूँ हिस्टोरिकल हो सीरीज़ तो ज़्यादा बेटर रहेगा, लेकिन अगर कोई मॉडर्न सीरीज़ बनती है तो हाई बजट सीरीज़ होनी चाहिए एंड कुछ भयानक एक्शन देखने को मिलना चाहिए। माई फादर्स वायलिन बहुत ज़्यादा सैड मूवी थी तो वैसा कुछ नहीं चाहिए, इस बार कुछ एक्शन होना चाहिए। वैसे अगर कोई भी अपडेट आती है तो चैनल पे मिल जाएगी। मिलता है आपको किसी और वीडियो में। Thank you for watching.